आज मैं एक हकीकत बताने वाली हूँ, अगर टाइम है तो सुन लेना एक बार। मेरी एक फ्रेंड थी और हमारे घर से उनके घर का जो दूरी है वो थर्टी फीट का दूरी है। मेरी रूम में उनका घर दिखाई देता है। मैं मेरे रूम में बैठ के बात करती थी उनसे, और जब भी देखो वो हंस के बात करती थी, जब भी देखो वो सज धज के रहती थी, फुल एक्टिव थी काम में। उनका एक बेटा था और बारह तेरह साल का एक बेटा था। मेरा बेटा के साथ वो खेलता था। और उसका पति जो है वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, उसका देवर सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, उसका ससुर जो है वो भी सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, मतलब एजुकेटेड फैमिली है। उनका खुद का घर है, एक करोड़ का उनका घर है और एक साइड भी लिया था वो भी फिफ्टी लाख का, मतलब पैसे का कोई कमी नहीं है। वो लड़की क्या करती थी, वो सिलाई भी करती थी और वो एक स्कूल में जाके वो जॉब करती थी। उसका तकदीर देखिए, वो छः महीना के लिए फ्री में काम कर रही थी, मतलब छः महीने के बाद उसको पैसा देने वाले थे, वो पैसा नहीं मिली थी उसको। वो एक दिन हमको हमारे पति आके सुबह सुबह बोले कि वो सामने वाले बिल्डिंग से किसी का death हो गया है, वो मर्डर हो गया, कोई बोल रहा है, कोई बोल रहा है वो सुसाइड कर लिया। मैंने पूछा वो लड़का है या लड़की, वो बोले लड़की। मैंने डायरेक्ट उनका नाम लिया। मैंने कभी नहीं देखा था, लेकिन अंदर अंदर मुझे लग रहा था कुछ तो गड़बड़ है। मैंने जाके पता किया, वही लड़की थी। वो रात को बारह बजे उन, उनका जो बेटा था वो खेलता तो था, लेकिन उन, उनका जो चेहरा पर मायूसी छाई रहता था, वो कभी हंसता नहीं था। वो एक एक होते हैं ना दुखी आत्मा, हमेशा दुख में रहते हैं। उनको चाहे कितना भी आप हंसा लो, हंसते तो है, लेकिन उनका चेहरा देख के मालूम पड़ जाता है, मतलब वो दुख में है, वो खुशी से वो नहीं रहते, मालूम पड़ जाता है। ऐसे ही उनका बच्चा था, वो हमेशा उसका माँ बाप का झगड़ा देखता था, वो ही देखते थे उनका दिमाग पर असर करता था वो बच्चा, इसलिए वो दुखी था। ऐसे सबको लगता था मतलब पैसा पर कोई कमी नहीं है, लेकिन उसका पति जो है वो टॉर्चर करता था। क्यों कि वो लड़की बस उसका क्वालिफिकेशन जो है प्लस टू तक थी, उसका हस्बैंड को चाहिए था मतलब ज़्यादा क्वालिफाइड लड़की, लेकिन तब सोचना चाहिए था शादी से पहले, ऐसा नहीं था ज़बरदस्ती। पता नहीं, मुझे कोई आइडिया नहीं है, वो लव मैरिज था या उनका अरेंज मैरिज था, क्या था मुझे मालूम नहीं है। वो लड़की का घर उसके ससुराल से वो साढ़े चार सौ किलोमीटर का दूरी पर है, लेकिन उसके पति ने सब बंद कर दिया था उनके मायके से रिश्ता, उनसे जाना आना नहीं, वो लोग इधर आते नहीं थे और ये लोग भी उधर जाते नहीं थे। लेकिन वो लड़की जो थी वो चुपके बातें करती थी उसके माँ से। बहुत गरीब लोग थे वो, और वो इधर आते नहीं थे। वो क्या हुआ एक दिन आ, वो रात को बारह बजे उनको झगड़ा हुआ। वो उनका बेटा जो है दूसरे रूम में जाके सोता था। उनका रात को बारह बजे झगड़ा हुआ या शाम से वो झगड़ा हुआ, बारह बजे ख़त्म हुआ, मुझे कोई आइडिया नहीं है। वो रात को बारह बजे वो झगड़ा होने के बाद वो छत पे गई चुपके, उसके पति जब सो गए थे वो चुपके छत पे गई, जाके उसकी माँ से video कॉलिंग करके वो बातें करके रो रही थी, मतलब आज ऐसे ऐसे झगड़ा हुआ, वो मारे पीटे, क्या क्या हुआ वो वही बोल रही थी।
इत, इन, इतना टाइम में उसका पति वो सोया नहीं था, वो ऐसे मतलब सोने का नाटक कर रहा था। वो चुपके चुपके छत पे चला गया। वो लड़की उसको वो तो चुप देख देख के बात कर रही थी, वो देख लिया उसके पति को, देखे उसके माँ को, वो बोले मम्मी मम्मी वो देख ले देख ले मम्मी, वो आ गए आ गए, अभी मुझे वो मार देंगे मार देंगे, ऐसे वो बोल रही थी। उसके बाद वो दोनों के बीच लड़ाई हो गई। वो क्या पता नहीं, उसके माँ बोल रही वो उनके बाद झगड़ा हुआ, एक ढम सा आवाज़ आया, वो चार तला बिल्डिंग से नीचे कूद गई थी। वो खुद कूद गई थी, उसका पति ने उसको धक्कल दिया था, कोई आइडिया नहीं है मुझे। इसे वो बोल रहा था, वो वो खुद ही सुसाइड कर लिया। वो उसका वो सुसाइड करेगा तो क्यों करेगा? उसका एक बेटा है, वो पंद्रह साल हो गए थे उसका शादी को। उसका चेहरा देख देख के वो जीता था। वो मानता हूँ वो डेली झगड़ा होता था, लेकिन वो किसी को बताता नहीं था, किसी को जताता नहीं था। वो हैप्पी जैसे ऐसे ही दिखता था हमेशा। कोई भी आइडिया नहीं लगा सकता देख के कि वो मतलब वो दुखी है, उसके घर में कुछ चल रहा है। कभी वो किसी को खुल के नहीं बोलता था, हमेशा उधर ही हंस के बात करता था। क्या बनाए हो, हमको कभी बुलाओ खाने पे। मैं बोलती ठीक है आ जाओ। बोले क्या स्पेशल बनाते हो तुम उड़ीसा में क्या बनाते हैं, हमको वो खाना खिलाओ। मैं बोलते अभी भी आ जाओ हम बना के खिलाते हैं। लेकिन हमको कोई आइडिया नहीं था उसको कितना फ्रीडम है नहीं है, हमको कोई कुछ भी हमको आइडिया नहीं था। लेकिन वो बोलते थे बना कर लेके आओ। मुझे गुस्सा आता था, ये क्या बात हुई, खाना भी खुद खिलाओ और लेके भी घर पर जाओ। मैं नहीं जाती थी, मैं मुझे क्यों मुझ, मुझे कोई आइडिया नहीं था उसके घर में क्या चल रहा है। और हमेशा बोलती थी हमारे घर पे आओ घर पे आओ, लेकिन जब भी हम स्टिचिंग के लिए जाते थे, जितना बात वो ऊपर था के करता था, वो उनके सास ससुर उसका हस्बैंड के सामने वो बात ही नहीं करता था। ऐसे बिहेव करता था जैसे जानता नहीं पहचानता नहीं। उतना डर था मानो उन घर का सर्वेंट है, जैसे उनका कोई फ्रीडम नहीं था, देख के मालूम पड़ जाता था। वो उनका देवर का शादी हुआ, तीन दिन में ही वो ये जो लड़की है ना हमारी फ्रेंड, उसको सेपरेट कर दिया। वो जो दस पंद्रह साल से जिस घर में रह रही थी, वो उधर वो घर से उसको निकाल दिया, ऊपर घर में आके रह रही थी वो। मतलब इतना नफरत था बड़े बहू से, वो तीन दिन में वो लड़की इतना प्यार जता दिया, इतना हक जता दिया, इतना सेवा कर लिया सास ससुर का, सबका दिल जीत लिया। वो उन लोग को सेपरेट कर दिए। उसका पति बच्चा वो ऊपर आ गए। उनका फैमिली मैटर क्या था मुझे कोई आइडिया नहीं है, किसका कसूर है नहीं है ये मुझे कोई आइडिया नहीं है। लेकिन थोड़ा आप लोग भी सोचिए, इतना अगर वो टॉर्चर कर रही थी, वो एक लड़की तीन दिन में सब कुछ कर लेगी क्या? वो जो पास वाले जो साइट लिए थे, उनको माँ बाप को मतलब सास ससुर को, उनको थोड़ा छोटा बेटे से ज़्यादा प्यार था। वो एक बार मतलब भयंकर झगड़ा हुआ था, आ, वो ऐसे ही बोल रहे थे मैं तुमको प्रॉपर्टी से हिस्सा नहीं दूंगा, लेकिन वो और क्या मैटर था मुझे कुछ समझ में नहीं आया, क्योंकि वो तेलुगु में बात कर रहे थे।
वो लड़की से हमारी बात हो जाती है, वो तेलुगु थी, मुझे तेलुगु समझ में नहीं आता और उसको हिंदी समझ में नहीं आता, तो हम दोनों का बात कन्नड़ा में होते हैं, हम अच्छे से बात कर लेते हैं। हाँ, फिर क्या हुआ, वो सेपरेट हो गए। वो इसी बात को लेके उसका पति का उसके साथ झगड़ा हो रहा था शायद। उसे उससे पहले तो वो दुखी था, मतलब वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर थे और उसका बीवी मामूली सी लड़की थी, वो जॉब नहीं करती थी, लेकिन वो पैसा कमाने के लिए हर वक्त वो कोशिश करती थी। और हमेशा पूछती थी कोई ट्यूशन के लिए बच्चा है तो थोड़ा तुम्हारा जान पहचान में मेरे पास भेजो, और कोई सिलाई की चाहिए तो किसी को तुम्हारे जान पहचान में तो मेरे पास सेंड करो, ऐसे ही बोलती थी। वो पैसा के लिए वो कुछ कुछ ना कुछ करती रहती थी। वो मैं मैं इलेवन को रात को साढ़े ग्यारह बजे मुझे एक लिंक भेजी थी, मतलब ऐसे ऐसे करने से, ऐसे यार करने से पैसा मिलेगा, ऐसे वाला। हमेशा वो पैसा के लिए उसका पति टॉर्चर करता था उसको, वो पैसा के लिए वो पागल थी, वो कैसे करके पैसा करना है। मैंने वो नहीं देखा। एक दिन के बाद उसका death होगा। एक बार सुबह को आकर मेरे हस्बैंड वही बोले थे, मैंने बोला हाँ वही होगा, वही लड़की तो होगा। फिर रात को बारह बजे वो लोग बोल रहे कि वो उसका पति ने उसको मार दिया, वो मना कर रहा था मायके वालों से रिश्ता नहीं रखना, क्यों घर की बातें बोल रही हो, घर में झगड़ा के बारे में बोल रही हो, क्यों उनसे सब कुछ बोल रही हो, ऐसे ऐसे कर में करके उनको धकेल दिया। या तो लड़ाई झगड़े में वो वो गिर गई, या तो गुस्से में उसको धकेल दिया, या तो उसको मरने के लिए मजबूर कर दिया, मुझे तुम नहीं चाहिए, तुम क्यों जी रही हो, तुम बेशर्म हो, तुम अभी कूद जाओ, तुम अभी मर जाओ, मुझे तुम नहीं चाहिए, ऐसे ऐसे कर सिचुएशन कर दिया कि वो खुद ही जंप कर ली। वो नीचे गिरा था कि कार के ऊपर, कार का ऊपर जो है ना फुल पुर्जा पुर्जा निकल गया था। और सोचिए वो लड़की का हालत कैसी होगी। वो उसका हाइट पाँच फीट होगा, वो पतली थी, मोटी भी नहीं थी, और वो उधर तड़प तड़प के उसका जान गया। उसका पति गया, उसको नीचे उसके घर वाले रह रहे थे, उनको उठाया, जगाया, सारे बातें बोले। तब वो उसका बेटा को ढूंढ रहा था, एक बार मिलना है, बात करना है, उससे देखना है। वो आखिर उसको मालूम था वो मरने वाली है। वो ये लोग ऐसे मतलब डिस्कशन कर रहे थे, कर, करेंगे तो करना क्या करना है अभी, नहीं तो पुलिस में फंसेंगे, वो सारा सब कुछ बोल देगी। फिर वो इंतजार किया मरने का, वो मर गई, तड़प तड़प के मर गई। फिर उसके बाद वो क्या गए, एम्बुलेंस को बुलाए। एम्बुलेंस जब आया तब तक वो मर चुकी थी। फिर हॉस्पिटल लेके गए, पुलिस पकड़ ले, पुलिस कैसे हो गया, पुलिस पकड़ ले, उनको मालूम पड़ गया ये मर्डर है, ये सुसाइड नहीं है, ये मर्डर है। फिर वो क्या हुआ, उधर पैसा फेंक के पुलिस का मुंह बंद कर दिया। पुलिस ने आइडिया दिया, तुम चले चले जाओ इधर से, नहीं तो वो मीडिया वाला आएंगे, तुमको सवाल जवाब करेंगे तो तुम पकड़ जाओगे, उसके बाद नहीं बोलना। फिर वो रात रात वो बैंगलोर निकल गया, क्योंकि वो वर्क फ्रॉम होम होम कर रहा था, इधर उधर जब कर रहा था मतलब घर पर रह के कर रहा था। वो बैंगलोर निकल गया, फुल वन मंथ गायब। वो बच्चा का थोड़ा मानसिक थोड़ा सोचिए, वो बच्चा माँ को नहीं देखा था, शाम को खाया होगा नहीं खाया होगा मालूम नहीं। बच्चा सोचा होगा सुबह होगा तो माँ बुलाएगी, कितना सब कुछ सोचा होगा बच्चा, वो वही लास्ट था, उसको माँ को वो नहीं देख पाया। इधर क्या करते हैं सब लोग, जब किसी का भी death हो जाता है वो ढोल नगाड़ा बजाते हैं, फूल बिछा बिछा के फूल श्मशान तक जाते हैं, फूल रोड में बिछा बिछा के जाते। वो फॉर्मेलिटी भी वो नहीं पूरा किया। वो उधर पैसा दे दिला दिया, वो श्मशान वाले है ना वो जला दी। वो बच्चा उसका माँ को भी लास्ट टाइम में नहीं देखा। उसके बाद उसका माँ को तो फ़ोन में वो बात कर रही थी, उसका माँ को आइडिया हुआ, वो साढ़े चार सौ किलोमीटर आने के लिए कितना टाइम उसको लगा। जब तक वो आई थी तब तक सब कुछ हो चुका था काम। उसका हस्बैंड चला गया था, वो वो उनका उनका जो बच्चा था वो बच्चा को लेके चला गया। कहना का मतलब यही है, कुछ लोग सोचते हैं मतलब रिश्ता सुधर जाएगा, कभी ना कभी सुधर जाएगा, आज नहीं तो कल सुधर जाएगा। एक एक बार ऐसा होता है वो सुधरता नहीं है, बिगड़ जाता है, जो ऐसे बिगड़ बिगड़ के ख़त्म हो जाता है। हम क्या सोचते हैं, सबको मालूम पड़ जाएगा, घर के बातें बोलेंगे तो सबको मालूम पड़ जाएगा, इज्जत नहीं करेंगे। ये सच है, घर की बातें बोलने से कोई इज्जत ही नहीं करता। जब घर वाले आपकी इज्जत नहीं करते, वो बाहर वाले खा खा इज्जत करेंगे आपका, कुछ भी इज्जत नहीं करेंगे आपको, एक कौड़ी का भाव पे वो देखेंगे। फिर भी फिर भी जो लोग खुद को बचाने के लिए आपको मरने के बाद भी आपको बदनाम कर देते हैं, तो ऐसा लोगों का कोई भरोसा नहीं है। ऐसे लोग का रिस्पेक्ट क्यों करना। वही लोग बोल दिए, मतलब वो किसी के साथ इलीगल कांटेक्ट में थी, वो उसका पति को मालूम पड़ गया। मालूम पड़ने के बाद रात को बारह बजे छत पर क्यों कोई जाएगा, माँ से बात करने थोड़ी ना जाएगा, सुबह भी तो कर सकती थी, ऐसे सोचेंगे। लेकिन ऐसे क्या होता है, कभी कभी दिमाग में मतलब दिल में इतना दर्द हो जाता है ना, जी करता है कि इसको मार देंगे, मर जाएंगे या किधर चले जाएंगे। वही टाइम में अगर कोई दुख सुनने वाला कोई होगा तो फिर आप ये जो आइडिया को ना आप पोस्टपोन कर सकते हैं। वही वो लड़की के साथ हुआ था। वो सोचा माँ से थोड़ा बात कर लेंगे, थोड़ा दिल हल्का हो जाएगा, ऐसे सोच के वो बात करने के लिए गई थी। लेकिन ये तो एक पॉइंट है ना, जिसको मालूम नहीं, एरिया में किसी को मालूम नहीं पड़ा। वो तीन दिन में हमको मालूम पड़ा, हमारे बिल्डिंग के तीस फीट का डिस्टेंस है, तीन दिन के बाद हमको मालूम पड़ा वो लड़की का death हो चुकी है। कोई शोर शराबा नहीं, कोई रोना धोना नहीं, कोई कुछ भी नहीं। ऐसे कैसे हो सकता है यार, कुछ तो फॉर्मेलिटी मेंटेन कर देते हैं। उसका पति पंद्रह साल का रिश्ता था, कभी ना कभी ना कुछ ना कुछ तो उसको सुख दिया होगा। ऐसा नहीं कि मतलब वो इतना टॉर्चर करता था उसका बीवी, उसके साथ उसका मोह ही टूट गया था। उसका कोई लास्ट मतलब एक फॉर्मेलिटी मेंटेन करना उसका मतलब जरूर नहीं समझा वो। ऐसे ही करते हैं लोग, खुद को बचाने के लिए दूसरों को बदनाम कर देते हैं। आप मर गए हैं, क्या कर गए, वो उनको कोई फर्क नहीं पड़ता, मरने के बाद भी आपको बदनाम कर देते हैं, क्योंकि खुद को जो बचाना है।